आप क्या करेंगे अगर सेल में लिखने वाला डाटा कॉलम के लिए बढ़ा हो और उसमें न समाएं? सही, आपको सेल सामगरी को समायोजित करने के लिए कॉलम की चौडाई और रो की लंबाई को बढ़ाने की जरूरत होती है. चलिए जानते हैं कि कॉलम को कैसे चौडा कर सकते हैं। Column Width में परिवर्तन लागू करने के लिए OK पर क्लिक करें जब आप Auto Fit Column Width विकल्प का चैन करते हैं तो MS Excel अपने आप ही Column के आकार को सेलों की सामगरी के हिसाब से ढाल लेता है Column के Border पर माउस रखकर खीचने से भी आप Column के चौड़ाई को बढ़ा या घटा सकते हैं Column Header के Right Border पर माउस ले जाकर रखें माउस का बाया बटन दबाएं और Column के चौड़ाई को बढ़ाने के लिए माउस को दाहिनी तरफ खीचें तथा चौड़ाई कम करने के लिए बाई और खीचें इच्छानुसार चौड़ाई सेट करने के बाद माउस बटन को छोड़ें चलिए अब रो की लंबाई को कैसे परिवर्थित करें जानते हैं रो की लंबाई परिवर्थित करने के लिए Row शीरशक पर क्लिक करें Home टाब के Cell Group के Format ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक करें Row Height के विकल्प का चैन करें Row Height Dialog Box प्रकट होगा Row Height Dialog Box में से इच्छानुसार Row Height एंटर करें Row Height बदलने के लिए क्लिक करें OK Row Height Dialog Box को माउस द्वारा खीच कर भी आप Row की लंबाई बढ़ा सकते हैं